तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस 12th class के हिस्ट्री के क्लास में। सबसे पहले आपको बता दें कि इस लेसन में हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट ही, ज़्यादा आपको क्वेश्चन नहीं बताया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि 5 6 7 लेसन एक ही वीडियो में है। और आपको बता दें कि जैसे आप लोगों का कमेंट कुछ था ऐसे कि सर मान लीजिए कि आप पीडीएफ जो दे दे रहे हैं तो उसमें क्या हो रहा है कि मतलब आंसर हमको कैसे पता चलेगा। तो सुनिए, पीडीएफ में देखिएगा साइड में, सब में तो नहीं, किसी किसी में हम लोग यहाँ पे देखिए डॉट लगा दिए हैं, डॉट लगा दिए तो इससे आप डायरेक्ट समझ सकते हैं कि इसका आंसर कौन सा होगा। लेकिन आप लोग ऐसे जब आप कमेंट कीजिएगा तो आपको कमेंट करने से क्वेश्चन याद होता है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा, एग्जाम आपका बहुत करीब है और तैयारी आपका शानदार अगर करना है तो कमेंट कीजिएगा तो जल्दी याद हो जाएगा बहुत ही अच्छा तरीके से। तो यहाँ देखते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन है विजयनगर साम्राज्य के बारे में, तो आगे मिलेगा लेकिन यहाँ समझिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है विजयनगर के समय कौन से विदेशी यात्री आए थे? तो यहाँ पे आए थे अब्दुल रज्जाक आए थे। कौन आए थे? अब्दुल रज्जाक आए थे। यहाँ देखिए अल्बेरूनी, ये तो बहुत ही शानदार व्यक्ति हैं। अल्बेरूनी कहाँ का निवासी था? क्या आपको पता है कि अल्बेरूनी कहाँ का निवासी था? अल्बेरूनी कहाँ का निवासी था बताइए? उज्बेकिस्तान का निवासी था। यहाँ डॉट आप लगा लीजिएगा उज्बेकिस्तान, ठीक है। यहाँ देखिए, ये आप दिमाग में देखिए, यहाँ पे देखिए इसका ट्रिक याद रखिए, वर्नियर, वर्नियर जिस देश से भारत आया था उसका क्या नाम था? तो वर्नियर, वरना तो फ्रांस, यानी कि आया था यहाँ पे और फ्रांस से, यानी फंस गया था आकर के, फंसा क्या था मतलब याद रखिएगा, आपको याद करने के लिए बताए हैं, ठीक है। शाहजहां का सबसे ज्येष्ठ पुत्र माने सबसे बड़ा पुत्र होगा, बड़ा पुत्र कौन था? तो आपको याद होना चाहिए कि दारा शिकोह था। आपको याद होना चाहिए दारा शिकोह शाहजहां का, जो कि एक चिकित्सक था, ये भी आप याद रखेंगे। अगला है इब्न बतूता। इब्न बतूता के अनुसार उसे मुल्तान से दिल्ली की यात्रा कितने दिन लगा? 40 दिन लगा था मुल्त-, मुल्तान से दिल्ली यात्रा करने में। यहाँ देखिए इब्न बतूता की एक किताब है, देखो इब्न बतूता बचपन से ही ना पढ़ने लिखने में बड़ी बकलोल था, बोल रहा था कि भाई हम पता है ये सब नहीं करेंगे, हम कुछ नया करेंगे। तो ये जानते हो हर देश जा जा के घूमा, बहुत लोगों ने मना की कि का फालतू में घूम करके ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं, तो ये बस घूमने में ही रहा। तो इसीलिए इस अपनी किताब यात्रा वृत्तांत एक लिखा है जिसका नाम है रेहला, इसमें जहाँ जहाँ घूमा है उसकी उसकी चर्चा है रेहला में। किसका? इब्न बतूता। बातें नहीं मानता था बतूता किसी का, और यहाँ पे रेहला लिखा है, ठीक है। ये कहाँ का था? तो आपको बता दें मोरक्को का था, और ये 1332 में भारत की ओर चला और 1333 में यहाँ पे स्थल मार्ग से, यानी स्थल मार्ग माने सड़क वाला रास्ता से यहाँ भारत पहुँचा। और यहाँ देखिए इब्न बतूता की एक और क्वालिटी, ये किसके समय में आया था? मोहम्मद बिन तुगलक, सबसे पनौती शासक माना जाता है मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, याद रखिएगा। 1882 में यहाँ पे क्या हुआ था? मंगल के शासक, यहाँ मंगल नहीं मंगोल होगा, मंगोल के शासकों के यहाँ गया और इसके बाद से दिल्ली, अब मंगोल के शासकों के यहाँ कौन? तो भाई इब्न बतूता के पास आया था तो इन्होंने भेजा था, और वहाँ पे दिल्ली में न्यायाधीश बना और यहाँ पे डाक क्षेत्र भी संभाला था। कौन क्षेत्र संभाला था? डाक क्षेत्र। कौन? इब्न बतूता। बात नहीं मानता था लेकिन सब कुछ कर दिया, ठीक है।
मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली की काजी की किसको बनाया? तो काजी भी इसी को बनाया था, इब्न बतूता को ही बनाया था। अगला क्वेश्चन है, मध्य एशिया के गत्ते गस्ते होकर के इन बाला में 133 में स्थल मार्ग से पहुंचा कौन? सिंध द्वारा पहुंचा था, ठीक है, यानी सिंध के रास्ते पहुंचा था। यहाँ देखिए, तहकीक ए हिंद में किसकी यात्रा है? एल्बरूनी की यात्रा है। तहकीक ए हिंद में एल्बरूनी, और ये किसके समय में आया था? गजनी के समय में आया था। गजनी पर आक्रमण, गजनवी यानी गजनी पर आक्रमण करने के बाद से मोहम्मद गजनी ने इसको कहाँ ला दिया था? ये बहुत बड़ा लेखक था अल्बरूनी, यहाँ ला दिया था आपको भारत। यहाँ अगला क्वेश्चन है, मेगा मेगास्थनीज कौन था? यात्री था, नहीं यात्रा करने वाला नहीं था, एक राजदूत था। सेल्यूकस निकेटस का राजदूत था, याद रखिएगा, आपको बताए थे वीडियो में हम, सेल्यूकस निकेटस का राजदूत। अगला क्वेश्चन देखिए, मार्को पोलो के बारे में। मार्को पोलो ने तेरहवीं शताब्दी में जिस स्थान से चल करके चीन और भारत की यात्रा की उसका नाम था वेनिस। याद रखिए डायरेक्ट, मार्को पोलो वेनिस का निवासी था। मार्को पोलो ये चीन का था, और आपको बता दें कि चीन में सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस माने छपाई वाला सिस्टम जो होता है ना, वो मार्को पोलो ही लाया था, ठीक है, उसके द्वारा यूरोप वगैरह भी पहुंचा है। यहाँ देखिए, अनेक विदेशी यात्रियों ने भारत के जिस दो चीज़ों का असामान्य माना वे चीज़ें क्या हैं? तो आया विदेश के यात्री तो बोला कि बाप रे नारियल ही क्या चीज़ होता है सर, इतना बड़ा नारियल है, ठीक है, आखिरकार इसका क्या काम है? अब पान को बेकार माना, बोला कि इसका कोई काम ही नहीं होता है, ठीक है, ऐसा ही ये फड़ गया है। अल्बरूनी भारत में जिस शताब्दी में आया था वह शताब्दी ग्यारहवीं शताब्दी। अल बरूनी, अल चाहे एल बरूनी हो रहा है ना, तो ए से ग्यारह भी होता है, तो ग्यारह या ग्यारह याद रखिएगा ऐसे करके। बस आपको थोड़ा सा हम हिंट करें, जरूरी नहीं कि ठीक मैच करें, लेकिन आपके दिमाग में जरूर रहेगी सर ग्यारह माने अल बरूनी कुछ रहेगा। इन बत, इब्न बतूता का भारत यात्रा को जिस शताब्दी से संबंधित है वो इब्न बतूता चौदहवीं, इब्न बतूता चौदहवीं, अल बरूनी ग्यारह, इब्न बतूता चौदहवीं, याद रखिएगा। यहाँ लिख भी दिए आपको पूरा का पूरा। और यहाँ वर्नियर सत्रहवीं में आया था, ग्यारहवीं, चौदहवीं, सत्रहवीं, ये तीन गो मस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बीच में तीन का अंतर, इसके बीच में भी तीन का अंतर, ठीक है, लगभग सॉरी एक का अंतर उसमें है। यहाँ देखिए, यहाँ पे देखिए तो फ्रांसवा वर्नियर जिस देश से आया था उसका क्या नाम था? तो यहाँ देखिए ये बताया था ना, फ्रांसवा आके यहाँ पे क्या हो गया था, मतलब अब फंस गया था। तो यहाँ देखिए फ्रांसवा से फर्स्ट से फ्रांस याद कर सकते हैं, वर्नियर या फ्रांस याद रखें, फ्रांसवा फ्रांस से आया था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फ्रांस मार लीजिए। अगला क्वेश्चन, इब्न बतूता के अनुसार, इस वीडियो को एक बार देखने के बाद दोबारा देखिएगा ना तो हंड्रेड परसेंट बाबू आपको समझ में आ जाएगा। इब्न बतूता के अनुसार उसे उसे मुल्तान से दिल्ली की यात्रा में कितने दिन लगता है? अरे रिपीट हो गया क्वेश्चन, चालीस दिन लगा था। रिहला किसकी रचना है? रिहला इब्न बतूता की रचना है, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन, इब्न बतूता किस देश का निवासी था? तो ये मोरक्को का था, ठीक है। इब्न बतूता, अब देखो याद है डबल त त है ना इसमें, तो इसी में भी क क डबल है, तो डबल डबल वाला याद रखेंगे, ऑप्शन में आप देख करके मार सकते हैं, ठीक है। अल बेरूनी उज्बेकिस्तान का था, ठीक है, याद रखिएगा अल बेरूनी उज्बेकिस्तान का था, ठीक है। और इन्होंने आ करके पता है संस्कृत में भी बहुत सारे चीज़ों का अनुवाद किया। जब आप टेंथ में पढ़े होंगे मैथ तो उसमें यूक्लिड विभाजन पढ़े होंगे, ठीक है, एच सी एफ निकालने का यूक्लिड के कार्यों को संस्कृत में अनुवाद किया। और हिंदी एक, एक और चीज़ बता दें, जो ये हिंदू शब्द है ना, जैसे हिंदू मुस्लिम, तो हिंदू ये एक फारसी शब्द है, याद रखिएगा, ठीक है। इब्न बतूता कहाँ का था? मोरक्को का था। तो और तो डबल है, इसमें भी ये डबल है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का वितरण किस भाषा में किया है? तो अपनी यात्रा का वितरण ये किसमें? अरबी भाषा में किया है। किसमें किया है? अरबी। इब्न बतूता, ई ब है ना, इब्न में देखो तो ब है ना, अब ब से हो जाएगा अरब। गुप्त काल में कौन से चीनी यात्री यहाँ पे आए थे? तो गुप्त काल में ह्वेनसांग। इनकी पुस्तक का नाम है, देखिए ह्वेनसांग सॉरी फाह्यान की पुस्तक का नाम है फो क्यू की, फ से फाह्यान और फ से फो क्यू की, ठीक है, याद रखिए। पुस्तक अगर पूछ दे तो आप बता दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी बताई? तो यही है मोहम्मद बिन तुगलक। ये खाली राजधानी बदले हैं, देखो पढ़ने लिखने में बहुत तेज था, होली का त्यौहार यही मनाता था, बहुत महान शासक था, लेकिन जो काम करता था ना, ठीक है, उसमें एक कमी आ जाता था, बेचारा कमी नहीं पूरा होता था, ठीक है। देखो ना आप थोड़ा देर के लिए मान लो कि इब्न बतूता जो जिसके यहाँ ये तो शासक था, ठीक है, सॉरी इब्न बतूता बोल रहे हैं, मोहम्मद बिन तुगलक, ये किसके राजा थे? तो गयासुद्दीन तुगलक का नाम आप लोगों ने सुना होगा। गयासुद्दीन तुगलक को बोला कि एक काम कीजिए, उनको एक तरह से एक प्लानिंग करके मरवा दिया, एक तरह से ये भी कह सकते हैं। तो उतना कहानी लंबा नहीं है क्योंकि वीडियो आपको जल्दी कंप्लीट करना है, लेसन भी आपको कंप्लीट करना है थोड़ा, इसीलिए हम कहानी को नहीं बताएंगे। वास्को डी गामा भारत कब आया? तो मई में आया था। आइए को तो जानते हैं कि चौदह सौ अंठानवे में आया था, तो देख लीजिए मई ये भी है, मई ये भी है, लेकिन अंठानवे चौदह सौ ये है, तो ये वाला आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। इसको कहते हैं ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड, इससे भी आप बना सकते हैं। भारत के जिस तीन भाषाओं के ग्रंथों में अरबी भाषा में नए अनुवादों से अल्बेरूनी परिचित था वह थी, तो संस्कृत, पाली और प्राकृतिक, ये था तीनों भाषा, ठीक है। जो अपने भारत में बोला जाता है ना, संस्कृत, पाली और प्राकृतिक भाषा थोड़ा टफ होता है। यहाँ देखिए मार्को पोलो, वही चीनी वाला यात्री। मार्को पोलो ने तेरहवीं सदी में जिस स्थान से चलकर चीन और भारत की यात्रा की, ऐसे चीनी लिखा है, ये यूरोप में चला गया, वो बेसिन जगह था, यहाँ से यात्रा किए थे चीन और भारत का। देखो किताब उल रेहला किसकी यात्रा है? तो इब्न बतूता रेहला लिखे हैं, सिंपल। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में डाक व्यवस्था इब्न बतूता के दिया गया था। ये बतूता खाली बेकारे लोग मानते थे इसको, लेकिन ये बहुत आगे निकल गया।
लाहौर में एक बारह वर्षीय बालिका, लाहौर की बात, जबरदस्त सती बनने, सती का मतलब होता है जिसके पति मर जाते हैं उसके पत्नी को जिंदा जला दिया जाता है, तो बारह वर्ष की एक बालिका को यहाँ पे सती बनाए जाने पर मार्मिक घटनाओं में आंखों देखा हाल किस विदेशी यात्री ने बताया? कोई विदेशी यात्री आया था और यहाँ पे लाहौर में देखा कि एक बारह वर्ष की लड़की को जिंदा जलाया जा रहा है। सती प्रथा बहुत ही घटिया प्रथा थी पहले के ज़माने में। ये वर्नियर था, वर्नियर देखा था सती प्रथा को, वर्ण माने जलाना होता है ना, जलना, तो ये वर्नियर वर्ण देखा था। देखो मध्ययुगीन यात्रियों का तर सॉरी सरताज किस यात्री को कहा जाता है? तो ये आपको ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? मध्ययुगीन, यहाँ पे ऑप्शन दिया भी नहीं है, ठीक है। चलिए ऑप्शन के अनुसार अगर यहाँ पे देखें तो मार्को पोलो हो जाएगा, वर्नियर, इब्न बतूता यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा। ये तो सबसे आसान क्वेश्चन है। जैसे घोंसले से पक्षी उड़ता है उसी तरह किसी यात्री ने यात्रा पर जाने हेतु अपना घर छोड़ दिया था। इब्न बतूता घर छोड़ के भागा था, ठीक है, किसी का बातें नहीं मानता था। कैप्टन हंकिन किस मुगल शासक के दरबार में आए थे? जहांगीर, जहां तहांगीर। पता है इनके पिता ने जहांगीर का नाम सलीम रखा, नहीं इन्हीं का नाम सलीम है, हाँ सलीम रखा था, लेकिन देखो सलीम चिश्ती के नाम पर, क्योंकि एक बहुत बड़े धार्मिक गुरु थे कि मेरा बेटा बहुत महान बनेगा, इतना निकम्मा तो कोई हुआ ही नहीं जहांगीर इतना। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरबार स्थित है, कहाँ पे स्थित है? तो यहाँ पे दिल्ली, आगरा नहीं, ये राजस्थान में स्थित है मैनुद्दीन चिश्ती। तो राजस्थान के कौन सा जगह यहाँ दिया होगा? अजमेर, राजस्थान के अजमेर में। चलिए उत्तर भारत में भक्ति काल आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया था? तो भक्ति काल आंदोलन उत्तर भारत में रामानंद ने किया था, ठीक है। और दक्षिण भारत में आप कमेंट में बता सकते हैं किसने किया था? त्यागराज ने किया था, राम भक्त थे। यहाँ देखिए वीर शैव आंदोलन के जनक कौन थे? तो यहाँ पे देखिए वीर शैव, और यहाँ पे देखिए वासवन्ना, तो याद रखिएगा वीर और वासवन्ना, इसमें भी दो तीन गो वह है, इसमें भी वह है। तालवंडी गुरु नानक देव वाला है। तालवंडी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? तो ये हुआ था गुरु नानक देव का। ये तालवंडी कहाँ है? तो पाकिस्तान में है। कहाँ पे है? पाकिस्तान में। ये भी आप याद रखिए, इनकी मृत्यु भी वहीं पे हुई थी, करतार साहब, ये भी पाकिस्तान में। ये बाबर के समकालीन थे। कौन थे? बाबर के समकालीन थे, यानी कि बाबर के समय गुरु नानक देव आए थे। निम्नलिखित में से महिला संत मीराबाई होंगी नहीं, ठीक है। उसके बाद से अंडाल यहाँ पे हो जाएंगे, अंडाल, अंडाल यहाँ पे ये अलवार संत थी। अब कहिएगा सर अलवार संत क्या होता है? तो देखिए पहले लोग ना छुआछूत वाला भावना ज़्यादा रखते थे, इसके लिए भक्ति काल शुरू हुआ। कौन सा समय शुरू हुआ? भक्ति का समय। और वो दो टाइप के भक्त निकले, ठीक है, एक हुए अलवार संत, एक हुए नयनार संत। ऐसे थोड़ा देर के लिए समझ ले। तो अलवार संत विष्णु भगवान को मानते थे और नयनार संत शंकर भगवान को। नयनार शंकर भगवान का तीन गो नेत्र है ना, आँख, तो वैसे ही नयनार हो जाएगा शंकर भगवान, अलवार हो जाएगा। तो ये अलवार विष्णु भगवान को मानते थे, ये आप याद रखेंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, आईने अकबरी किसने लिखा है? यानी आईने अकबरी अब्दुल फजल ने लिखा है, जिसको हाँ अकबरनामा, ठीक है, ये भी याद रख सकते हैं। यहाँ देखिए अब्दुल फजल ने अकबरनामा के तृतीय, यहाँ गलती हो गया, तृतीय, देखो अकबरनामा को तीन पार्ट में तोड़ दिया गया, जिसमें तृतीय पार्ट को आईने अकबरी कहा जाता है, ठीक है, जिसको अबुल फजल ने लिखा था। ये ना बाबू पांच बार क्वेश्चन पूछा गया, इसीलिए बाबू रट लीजिए इसको और दो तीन बार कमेंट जरूर कर दीजिए, वीवीआई है। अगला क्वेश्चन है, तमिल के क्षेत्रों से संबंधित मणि मणिको चक्कर की दो विशेषताएं थी। तो ये दो विशेषताएं हैं शैव अनुयायी, तमिल में भक्ति गीत की रचना। बस ये याद रखिएगा, तमिल में भक्ति गीत की रचना ये तमिल वाला है, ठीक है, तमिल वाला, तमिल में भक्ति गीत की रचना है। तो आठवीं से अठारहवीं शताब्दी तक के वैदिक देवकुल को जो तीन देवपुरी के तहत गोंडा हो गए हैं, वो हो जाएगा आपका कौन कौन गोंडा हो गए? अग्नि, इंद्र और सोम। ये रट लीजिए, अग्नि, इंद्र और सोम। अगला क्वेश्चन है जाति के प्रति। देखो हम एक्सप्लेन इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि बाबू समय बहुत कम है और पता है सुबह लगभग पाँच बज गए इसको बनाते बनाते, ठीक है। ये क्योंकि देखो एडिटिंग ज़्यादा करना होता है, पूरा का पूरा एक एक टॉपिक निकालना है, ठीक है। आप लोगों के कमेंट के अनुसार कि सर किसी तरह आप हिस्ट्री करा दी तो किसी तरह नहीं कराना है, याद कराना है, ठीक है। तो थोड़ा तो मेहनत करना पड़ेगा और हम इतना कर रहे हैं तो आपको भी करना पड़ेगा, है कि नहीं, और लाइक भी करना पड़ेगा। जाति के प्रति अलवार और नयनार संतों ने, अच्छा बताइए, ये इन्होंने छुआछूत देखा था ना, तब विरोध पर आवाज़ उठाया था, विरोध में आवाज़ उठाया था, रट लीजिए, ठीक है, दृष्टि से, क्योंकि उन्होंने क्या किया था, जाति के प्रति विरोध में आवाज़ उठाया था। दसवीं शताब्दी तक जितने अलवार संतों का रचनाओं का संकलन किया उनकी संख्याएं कितनी थी, बारह थी। जिस यही अलवार संत में एक औरत भी थी जिसका नाम था ये अडवाली, यही ना थी जी, किधर गई बेचारी, कहाँ गई, आ जाओ आ जाओ, हाँ देखो अंडाल थी, बारह संतों में एक अंडाल भी आती थी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि दक्कन में चोल शक्तिशाली बने कब, तो नौवीं से तेरहवीं शताब्दी तक, नौ से तेरह में बहुत ही ताकतवर चोल वंश हो गया, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए तेरहवीं सदी में एक नवीन तत्व के रूप में जो इस्लाम धर्मावलंबी बड़ी संख्या में आए थे वो कौन थे, मुस्लिम थे, तुर्क ज़्यादा आए थे बाबू। नौवीं तेरहवीं शताब्दी में सबसे ज़्यादा तुर्क था, त से तेरह, त से तुर्क, याद रखिएगा सबसे ज़्यादा। मुगल तो बहुत बाद में आया। यहाँ देखिए गुरु नानक, यहाँ दे, गुरु नानक देव का संबंध किस धर्म से है, सिख धर्म से है। सवा लाख से एक लड़वा फिर गुरु गोविंद सिंह नाम कहावा। प्रथम सहस्त्रवादी में जो व्यापार समुद्र के रास्ते से पश्चिम भारत में आए थे वो कहाँ के थे, तो वो थे आपके पश्चिम भारत, पूरब पश्चिम। मान लीजिए भारत का मैप हो गया तो इस साइड आए थे, ठीक है। तो वो अंग्रेज थे, अंग्रेज तो थे नहीं, फ्रांसीसी थे नहीं, पुर्तगाली, अरब वाले थे। कहाँ के थे, अरब वाले थे।
इस्लाम का जिस शताब्दी, देखो जो भी आपको अगर लग रहा है डाउट उसको कमेंट कर दीजिएगा। इस्लाम का जिस शताब्दी का उदय हुआ था वो 7वीं शताब्दी, याद रखिएगा इस्लाम 7वीं शताब्दी में यहाँ पे शुरू हुआ था, ठीक है। सलीम चिश्ती, देखिए आ गया ना, ये एक गुरु थे। और पता है अकबर अपने बेटे का जहांगीर जो है, जहांगीर का नाम रखा था सलीम, लेकिन जहांगीर अब सलीम क्यों रखे थे आपको बताया भी थे, क्योंकि ये धार्मिक गुरु हैं, बहुत महान थे, लेकिन इतना वो महान हो नहीं पाया और अपना नाम रख दिया जहांगीर। जहाँ तहांगीर, जहांगीर अजमेर में इनका दरगाह है, ठीक है। अब देखिए ख्वाजा मैनुद्दीन चिश्ती बहुत ही मस्त व्यक्ति है। ख्वाजा मैनुद्दीन चिश्ती चिश्ती संप्रदाय के हैं। अजमेर में जिस दरगाह पर सर्वप्रथम कौन सा यहाँ पे मुल्तान गया, यहाँ पे समझिएगा तो ये एक मिनट थोड़ा सा समझिएगा। ख्वाजा मैनुद्दीन चिश्ती साहब के अजमेर स्थित दरगाह पर सर्वप्रथम कौन सा सुल्तान गया था? अच्छा यहाँ पे कौन सा सुल्तान गया था? तो गया था मोहम्मद बिन तुगलक गया था। सूफी मत की फिरदौसी, अब बता दें फिरदौसी वैसे बिहार का है, बिहार का है, ठीक है। यहिया मनेरी एक पटना के 40 किलोमीटर दूर आगे गांव है, वहीं पे है यहाँ बिहार में। पावन पूजे हरि मिले मैं पूजूं पहाड़, बोले हैं कि अगर पत्थर पूजने से भगवान मिल जाते हैं, कबीर दास ने कहा है, तो हम पहाड़े को पूज लेंगे हमको ज़्यादा भगवान मिल जाएंगे। तो ये कहावत किसने कहा है? काव्य कबीर ने कहा है, ठीक है। शंकराचार्य का मत क्या था? तो अद्वैतवाद था। क्या था? अद्वैतवाद, याद रखिएगा। अद्वैतवाद किसी और का था, वेद ही थोड़ा मिस्टेक हो गया। द्वंद्वाद्वैतवाद निम्बार्काचार्य का था। तो यहाँ पूरा का पूरा लिख दिए हैं आप देखिए। अद्वैतवाद शंकराचार्य का, जिन्होंने स्मृति साहित्य की स्थापना की। देखिए द्वैतवाद माधवाचार्य, द्वंद्वाद्वैतवाद माने दो गो द्वैतवाद निम्बार्काचार्य। शुद्धा पूरे भारत को शुद्ध किए थे वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। तो शुद्धाद्वैतवाद वल्लभाचार्य बनारस के थे ये, ठीक है। उसके बाद से विशिष्टता द्वैतवाद, मैथ पढ़े हो तो मैथ में बहुत क्वेश्चन विशिष्ट होता है, और मैथ के पिता रामानुजन को कहा जाता है, माने पिता नहीं एक तरह से मैथमेटिशियन थे, तो रामानुजन यहाँ विशिष्टता द्वैतवाद में आ जाएंगे। अगला क्वेश्चन है वल्लभाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? वाराणसी में हुआ था, याद रखिएगा। वल्लभाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? वाराणसी में, ऊपर हम आपको बताए भी थे। शेख कुतुबुद्दीन, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का संबंध किस सूफी संप्रदाय से था? तो चिश्ती संप्रदाय से था, याद रखिएगा, ठीक है, चिश्ती संप्रदाय। अब देखिए निजामुद्दीन औलिया, इन्होंने पता है क्या कहा था? इन्होंने दिल्ली का था वैसे बता दें, और दिल्ली में बैठा था। जब जब इसको आ, क्या बोलते हैं मोहम्मद बिन तुगलक कहता था कि सुनो तुम मेरे राज्य में रहते हमको पैसा दो, तो बोलता था आ जाइए ले लीजिए पैसा, पैसा देता नहीं था, भाग जाता था। कहता था आइए ना हमारे घर में 10 दरवाजे हैं। तो कभी कभी क्वेश्चन पूछता है हमारे घर में 10 दरवाजे हैं, किसने कहा था? तो निजामुद्दीन औलिया ने कहा था दिल्ली से।
अब देखो काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? कबीर दास का, क से कबीर, क से काशी, मार लीजिएगा ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, औरंगजेब का संबंध किस सूफी संत से था? चिश्ती, सुहरादी, कादिरी और अगला हो जाएगा यहाँ पे नक्श, यहाँ पे नक्शबंद से था औरंगजेब, ठीक है। वैसे ये सब में देखिएगा तो औरंगजेब में ब इसमें आता है, तो इस तरह से आप देखिए सबसे ज़्यादा टिका है, एग्जामिनर कुछ ना कुछ क्लू देता है, ठीक है, ये शॉर्ट ट्रिक है पहचानने का। बंगाल के प्रसिद्ध संत कौन थे? तो ये थे चैतन्य महाप्रभु, इन्होंने लिखा है हरे राम हरे कृष्णा, ठीक है, यही बोले थे चैतन्य महाप्रभु। किस भक्ति संत ने अपने संदेश का प्रचार के लिए पहले हिंदी का उपयोग किया था? तो यहाँ पे हो जाएगा रामानंद, ठीक है। अब मान लीजिए हिंदी को पढ़ने में सबको आनंद आता है ना, तो रामानंद ने सबसे पहले बोला कि भाई हम कोनो भाषा में ना लिखेंगे, हम हिंदी भाषा में उपदेश देंगे, समझाएंगे, ठीक है। अब यहाँ देखिए ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनाया? तो ये ढाई दिन का झोपड़ा कुतुबुद्दीन झोपड़ा, झोपड़ा नहीं, कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था, ठीक है। और इसने बहुत सारे मस्जिद भी बनाया, दिल्ली में एक मस्जिद बनाया है, क्या नाम है उसका, आ, आगे देखने लिखे होंगे ज़रूर, एक मस्जिद भी बनवाया है, ठीक है। वैसे कुतुबुद्दीन ऐबक याद रखिएगा, ठीक है। ढाई दिन का झोपड़ा कुतुब इस्लाम मस्जिद दिल्ली में बनाया गया था, इन्होंने ही बनाया था। और कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार बनाया, क्यों? उनके गुरु का नाम था बख्तियार काकी, इन्हीं के याद में कुतुब मीनार बना दिया गया था, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। ये बहुत ही महान व्यक्ति थे, ऐसे मत समझना कुतुबुद्दीन ऐबक को। देखो इन्होंने गरीबों के लिए बहुत सारा खाना की व्यवस्था की है, ठीक है। इन्हें लाख बख्त कहा जाता है, या देखिए कुरान खान भी कहा जाता है, हातिम भी कहा जाता है, ठीक है, बहुत दानी थे। कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू कराया? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू कराया। चलिए लास्ट लेसन, ये सातवां लेसन है, ठीक है। बहमनी साम्राज्य की स्थापना, तो सुनिए विजयनगर एक है। पहले तो आपको एक चीज़ बता दें कि पूरा का पूरा भारत में विजयनगर और बहमनी यहाँ पे आया, बीच में एगो जगह है रायचूर, ये विजयनगर और बहमनी ये दोनों लड़ता था रायचूर के लिए, ठीक है। आपको एक सर ये साम्राज्य बना कब? तो इधर से मोहम्मद बिन तुगलक आया था, और तुगलक आकर, हाँ मोहम्मद बिन तुगलक ही था, और आकर के यहाँ से सभी लगभग जो जो थोड़ा सा एडवांस बन रहा था अपने आप को चला उठा कर ले जाकर गुलाम बना लिया। और फिर उन लोगों को समझाया कि देख तुम लोग जाओ और जा कर के यहाँ पूरा का पूरा इस्लाम वगैरह को फैलाओ, ठीक है, तुम लोग भी इस्लाम धर्म अपना लो। तो देखो विजयनगर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछा है। विजयनगर के दो गो लड़का को उठा के ले गए, एक का नाम था बुक्का, एक का नाम था हरिहर, हरिहर और बुक्का, ठीक है। वो चला गया लो इधर, फिर वापस आया लो ना, फिर से हिंदू धर्म अपना लिया लो। तो अब हमारा क्वेश्चन ये है कि बहमनी साम्राज्य कब बना था? तो विजयनगर बना था 1336 में, और बहमनी बना था 1347 में, ठीक है, याद रखिए 1347 में इसकी स्थापना हुई थी। यहाँ पूरा का पूरा लिख दिए कि बहमनी की राजधानी गुलबर्ग है, ठीक है, इसकी मुद्रा को हुंड कहते हैं, भाषा मराठी है, क्योंकि नीचे मराठी है ना बोला जाता है। संस्थापक अलाउद्दीन बहमन, इन्होंने बुक्का को हराया था, ठीक है। बुक्का कौन? विजयनगर का, इस इलाका का शासक, इस इलाका का शासक, ठीक है। यहाँ लिख भी दिए कि विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कौन है, तो ये हम्पी है, याद रखिएगा, ठीक है। 1936 में इसकी राजधानी बनी थी। उड़ीसा, उड़ीसा के गजपति राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो उड़ीसा 1935 में। देखिए आप गूगल से पूछिएगा ना, सॉरी 1435, तो वो बनाएगा 1434, ठीक है। तो ये दोनों आप दिमाग में रख लीजिएगा, ठीक है, उड़ीसा के गजपति। अब अगला क्वेश्चन है, हाँ ये देखिए, मान लीजिए कि इधर था बहमनी, इधर था विजयनगर, तो बाद में बहमनी ये टूट गया 5 इलाकों में, ठीक है। 1490 में यहाँ अहमदनगर, बीजापुर, बरार, बीदर, ठीक है, गोलकुंडा, ये 5 में टूटा था, लेकिन तीनों को दिया है, तो ये याद रखिएगा। यहाँ आपको लिख भी दिए हैं कि बहमनी 5 में टूट गया, अहमदनगर का निजाम शाही वंश था उसमें हो गया, बीजापुर का आदिल। आप कभी विजय होते हैं जब आप कोई दिल से काम करते हैं। बीदर, ये तो बीदर आसान है, बीदर आ वरीद, ये तो एक एक जैसा है ना। गोलकुंडा, गोलकुंडा आप बताइए, गोल गोल गेंदा कूदता है कि नहीं, तो हो जाएगा ना गोलकुंडा कुतुब शाही वंश, ठीक है। और वराद, बरार इमाद शाही वंश, लोग नहीं कहते हैं बाड़ा ईमानदार हैं, कहते हैं तो बरार इमाद शाही वंश, याद रखिएगा, बरार में इमाद शाही वंश। यात्री बारबोसा का संबंध किससे था? पुर्तगाली था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही मस्त क्वेश्चन है, हम्पी के भग्नावेश एवं अभियंता तथा पुराविद कर्नल कलिन मैकनी, ये जानते हो पूछा है बहुत बार क्वेश्चन है, ये जहर पुदीना की तरह पहले दिया है, द्वारा प्रकाश में, यहाँ पे प्रकाश में लाए गए थे, तो ये आ जाएगा 18वीं सदी में इसके प्रकाशन में लाया गया था, माने दिखाया गया था। हम्पी के भग्नावेश एक अभियंता तथा एक अभियंता थे तथा पुराविद कर्नल भी थे, माने रिटायर कर्नल भी थे। वो कब प्रकाशन में आए थे? तो ये अठारह सौ में आए थे। आ गया हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य साम्राज्य की स्थापना 1336, एक और तीन और तीन कितना होता है छः, तो 1336 में अपनी राजधानी हम्पी बताएं, ठीक है। अगर विजय होना, लोग विजय होते हैं तो दारू शराब पीने लगते हैं ना, हम्पी, तो हम्पी याद रखिएगा विजय होने के बाद। अब देखिए ये कौन से वंश के थे? संगम वंश के। अब बात आएगी सर ये संगम वंश के, के नाम पर क्यों हरिहर बुक्का ने अपना नाम संगम वंश रखा? क्योंकि उनके पिता का नाम था संगम, इसलिए पिता के नाम पर ही अपने वंश का नाम रख दिया था। होयसेल के राज्य का विकास हुआ था कर्नाटक में। ये सब जितना भी इस लेसन में है सब कर्नाटक वाला इलाका है, ठीक है। विजयनगर के शासकों ने अपने आप को कहा राय बोला है। क्या बोला है? जैसे कृष्णदेव राय सबसे महान शासक थे, उन्हीं के दरबार में एक तेनाली, अष्ट दिग्गज में तेनाली राम थे। अष्ट दिग्गज माने आठ महान महान विद्वान तेनाली राम। आप देखे होंगे सीरियल में ऐसा कि चिरकी ऐसे उठ जाता है तेनाली राम का, तो वही तेनाली राम सबसे महान थे। तो यहाँ पे ये क्या बोला जाता है? राय बोला जाता है। अपने आप को विजयनगर के राजाओं ने राय बोला। दिल्ली सल्तनत के किस शासक के समय विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक, यही ना लेकर के गया था यहाँ पे हरिहर और बुक्का को इधर, मोहम्मद बिन तुगलक। बार बार ये बिन ही आ रहा है, तेरे बिन एक पल, तो याद रखिएगा बिन बहुत ही मस्त आदमी है। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक किस वंश के थे? तो ये संगम वंश के थे, सिंपल। यहाँ देखिए विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक डबल हो गया है, संस्थापक का क्या नाम था? तो विजयनगर शासक के संस्थापक का नाम हरिहर और बुक्का था। वैसे कृष्ण देवराय भी थे लेकिन वो दूसरे वंश के थे। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हुआ था, इसमें तो ऑप्शन है ही नहीं जी, हाँ नीचे दिया है, बहुत दूर दे दिए हैं, ठीक है। अब रात को आंख पूरा चढ़ जाता है, चढ़ना समझते हो ना, आंख पर आंख नहीं चढ़ना। विजयनगर साम्राज्य किन दो नदियों के द्वाबों पर है? तो मान लीजिए कृष्ण भगवान सबसे ज़्यादा क्या करते हैं, सबको तंग करते हैं ना, तो कृष्णा और तुंगभद्रा, कहाँ पे है कृष्णा और तुंगभद्रा? कृष्णा और तुंगभद्रा ये वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का किस साम्राज्य में हमेशा प्रतिस्पर्धा होती है? विजयनगर और बहमनी, ये दोनों साम्राज्य में हमेशा लड़ाई होता था। एक जगह था रायचूर के लिए, किसके लिए? रायचूर के लिए। तो ये हो जाएगा बहमनी से हमेशा विजयनगर का एकदम झगड़ा होते ही रहता था। विजयनगर की राजधानी कहाँ है? हम्पी है, ठीक है। विजय होने के बाद लोग पीते हैं ना। किस देवी के नाम पर विजयनगर साम्राज्य? तो हम्पी जैसा नाम कोई है? पंपा, पंपा देवी के नाम पर विजयनगर साम्राज्य की राजधानी रखा गया था। विजयनगर साम्राज्य के सबसे प्रतापी राजा कृष्णदेवराय थे। कृष्णदेवराय विजयनगर साम्राज्य, इनके समय में आठ दिग्गज, और इन्होंने कुछ किताब भी लिखे हैं, ठीक है। तो ये भी आपको किताब का नाम नीचे हम लिखे होंगे, उनके किताब का नाम था अल, क्या नाम था, थोड़ा दिमाग से हमारा उतर रहा है, ठीक है। कृष्णदेवराय किस वंश के थे? तो किस तुलु वंश के थे, ठीक है, तुलु वंश के थे। वैसे तुलु वंश की स्थापना पता है किए थे? तुलु वंश की स्थापना नरसिंह ने किए थे, वीर नरसिंह। हाँ देखिए आमुक्त मलयालम यही थे, आमुक्त मलयालम इन्होंने ही लिखा था विजयनगर के राजा ने, यही इनका ग्रंथ था। बहुत पढ़े लिखे विजयनगर के थे। तो ये देखिए आमुक्त आमुक्त मलयालम जो ग्रंथ है इसकी रचना कृष्ण देवराय ने किया था, याद रखिएगा आमुक्त मलयालम, ठीक है।
यहाँ देखिए, राजा सैनिक और असैनिक अधिकारियों को उनकी सेवा के लिए प्रदान करता है। क्या प्रदान करता है सेवा के लिए? अमरम नहीं जी, ये गलत है, ठीक है। इस यहाँ देखिए ये हो जाएगा इस्ता, जागीर और यहाँ पे एक मिनट, इसको इतना कैसे आ जा रहा है, हमको जहाँ तक ध्यान नहीं इस्ता होना चाहिए, थोड़ा सा वेट कीजिए। राजा सैनिकों के सैनिकों और असैनिक अधिकारियों को उनकी सेवा के लिए प्रदान करता है, उनकी सेवा के लिए अमरम, ये थोड़ा सा डाउट है, हम नीचे आंसर इसका जरूर लिखेंगे, यहाँ पे हो जाएगा अमरम प्रदान करता है, ठीक है। ये देखिए आयंगर व्यवस्था किस साम्राज्य में आता है? तो आयंगर व्यवस्था यहाँ पे आ जाता है विजयनगर साम्राज्य। विजयनगर पढ़े हैं तो विजयनगर में आएगा, सिंपल। तो ये लेसन पूरा का पूरा कंप्लीट हुआ, बहुत मेहनत के बाद बाबू ये बना है वीडियो, बहुत मेहनत लगा है, तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि मोटिवेशन मेरे अंदर आए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले, अब अगला बार में हमको लग रहा है कि जहाँ तक ये बुक ही कंप्लीट हो जाएगा। अब कहिएगा सर बार बार बोलते हैं, बाबू मेहनत तो बहुत लग रहा है, ठीक है, लेकिन हम फिर भी अपने तरफ से पूरा हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं ताकि आपका ये पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले लेसन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।